आपने काल भैरव के बारे में बात क्यों करी?
क्योंकि काल भैरव ही एक ऐसे देव हैं जो देव देवी देवता की बात करें तो काल भैरव की मदद से ही मैं गुरु तो है ही, और अगर किसी सुपरनेचुरल पावर की बात करें तो वो काल भैरव है।
आ, मैंने आपसे सवाल पूछा था कि आपको मैक्स रिलेटेबिलिटी किस कैरेक्टर से फील होती है, भारत की संस्कृति के किस कैरेक्टर से आपको मैक्स रिलेटेबिलिटी फील होती है?
हम्म हम्म
आपको खुद के अंदर काल भैरव महसूस होता है कि फिर
नहीं, देखिए मैं समझाता हूँ। काल भैरव को अगर आप देखेंगे तो उनका वाहनम कुत्ता है।
एकदम बेसिक लेवल पर आकर समझाइए कि काल भैरव है कौन,
काल भैरव यानी कि संहारका, यानी कि ऐसा देव, ऐसे देव जो आपके कर्म को डिसॉल्व करने में आपकी मदद करता है। अगर आपको जाना है सेल्फ रियलाइजेशन के उस स्टेज पर, आपका कॉन्शियसनेस पूरा पीक पे पहुंच जाए, अगर उस स्टेज पर जाना है, सबसे पहली अगर कोई चीज़ है तो वो आपके कर्म को आपको साफ करना होगा, आपके कर्म को पहचानना होगा, आपके कर्म के साथ आपको खेलना होगा। और वो चीज़ जहाँ से आपको सीखने को मिलती है वो काल भैरव का फॉर्म है। मैं उनको भगवान के तौर पे नहीं, मैं उनके फॉर्म से ज़्यादा रिजोनेट करता हूँ। उनका फॉर्म इतना ज़बरदस्त है कि आप
क्या ये शिव जी के अवतार है?
कह सकते हैं, अगर हम देखें एक नॉर्मल वे से तो वो शिव जी है, लेकिन अगर वैसे देखने जाए योगिक पर्सपेक्टिव तो वो एक अलग फॉर्म है, शिव एक अलग फॉर्म है।
फर्क क्या है?
फ़र्क यह है कि देखो, जितने भी देवी देवता हमारे पास है, they are the form replication of your energy.
हम्म।
समझाता हूं मैं। शिव जो है अल्टीमेट कॉन्शियसनेस पर जब आप पहुंच जाते हैं तो उस समय जिस प्रकार से आपकी एनर्जी होती है वो शिव है। आंखें बंद करके बैठे रहते हैं, ठीक है, भोले हैं, और जब क्रोध में आ जाते हैं तो क्रोध वाला रूप धारण कर लेते हैं। तो उस लेवल पर जब आप पहुंच जाओगे तो वो कौन है? शिव है। स्टार्टिंग में एक फॉर्म अगर आपके लिए कोई है तो काल भैरव, उसके बाद नटराज, उसके बाद दक्षिणामूर्ति, दक्षिणामूर्ति यानी कि शिव खुद। तो इस प्रकार से पूरा फॉर्म चलता है। तो मैं अगर साधना स्टार्ट कर रहा हूँ तो काल भैरव जी मेरे लिए एक फॉर्म होगा जिससे मैं अपने कर्म को पहले डिसॉल्व करूंगा, वो तमस स्टेज को रिप्रेजेंट करता है। फिर आता है नटराज, जो राजसिक स्टेज को रिप्रेजेंट करता है। तो नटराज पे मैं आ गया तो नटराज से मुझे जो मटेरियल चीज़ें हैं ना उसको साफ करने का मौका मिलता है। नटराज के 64 फॉर्म्स हैं, वो 64 फॉर्म्स में अलग-अलग साधना छिपी हुई है। अगर आपको देखना आ गया तो आप समझ पाएंगे, वो मूर्ति आपसे बात करेगी। बात से मेरा मतलब है कि वो आपको कुछ समझाएगी, वहाँ से आपका पूरा एक प्रोसेस निकलेगा। उसको फॉलो किया, आपकी मटेरियल चीज़ें आपके अंदर से गई। Now you are on the stage of Dakshinamurti, यानी कि अब आप अल्टीमेट गुरु बन चुके हैं और अब आप दूसरों को इनिशिएट कर सकते हैं। आप देखोगे दक्षिणामूर्ति के फॉर्म को तो उनके चारों ओर ऋषि बैठे हैं, चारों का नाम ऋषि सनक है और वो चारों वेदों का ज्ञान दे रहे हैं दक्षिणा जी, लेकिन आंखें बंद करके दे रहे हैं, बिना बोले दे रहे हैं। और वो जो ऋषियाँ, ऋषि बैठे हुए हैं वो बस बिना बोले दक्षिणामूर्ति कुछ कह रहे हैं और वो सुन रहे हैं। तो उस लेवल पर आप पहुंच जाते हो कि आप बिना बोले अपना नॉलेज ट्रांसमिट कर सकते हो, शक्ति पाठ दे सकते हो। So that's the ultimate level. लेकिन वहां तक पहुंचना बड़ा मुश्किल है।
ओके, आपने कहा कि काल भैरव आपके कर्म डिसॉल्व करते हैं।
हाँ।
प्रैक्टिकली इसका क्या मतलब है? अगर किसी ने काल भैरव की पूजा स्टार्ट करी आज, तो क्या होने लगता है उनकी जिंदगी में?
हाँ, अगर आप काल भैरव की उपासना करने जाओगे ना, तो जैसे मैं वाहन की बात कर रहा था, उनका कुत्ता वाहन है, तो हमको क्या लगता है कि वो कुत्ते पे बैठकर चल भाई तू अब मेरे को यहाँ से वहाँ ले जा, ऐसा करते होंगे? नहीं, वो बस एक फॉर्म हमें बताया गया है। देखो आप एनिमल्स अगर दस लोगों को खड़ा किया जाए लाइन में और अगर सामने कुत्ते को रखा जाए, तो वो स्ट्रीट डॉग्स की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, पालतू कुत्ता नहीं, स्ट्रीट डॉग्स अगर है तो वो सभी के पास नहीं जाएगा। दस में से तीन ऐसे लोग होंगे जिनके पास वो जाएगा, बाकी से डरेगा। बस खड़े रहेंगे ना, कुछ नहीं करेंगे तब भी वो डरेगा। क्यों? क्योंकि कुत्ता फील कर पाता है, हमसे ज़्यादा सेंसिटिविटी होती है। रात को इसी वजह से वो रोते भी हैं, क्योंकि वो फील कर पाते चीज़ों को। तो आपके जो कर्म है ना, वो आपके आकाश, अब लोगों को आकाशिक क्षेत्रम समझ में नहीं आएगा, आपके आसपास जिसे हम आजकल वाइब्स कहते हैं, तो इसे हमारे वेदों में आकाश कहा गया है। तो वो हमारे शरीर के दो तीन सेंटीमीटर बाहर होता है। तो हमारे कर्म अगर खराब होंगे ना, तो हमारा आकाशिक क्षेत्रम जो है ना, वो अच्छे से नहीं बना होगा, और इस वजह से कुत्ता उसे फील कर पाता है, वो हमारे पास नहीं आता है। तो जब आपके पास कुत्ता पास आने लगे, उसका मतलब है कि आपके कर्म साफ हो चुके हैं। इसी वजह से काल भैरव जी का वाहन कुत्ता है, यानी कि वो एक ऐसा फॉर्म जो आपके कर्म को साफ करेगा। इसी वजह से उनके पास कुत्ता आया। तो अगर आप तांत्रिक वैसे उपासना करने जाओगे काल भैरव की, तो पहले वही चेक किया जाएगा आपके पास कुत्ता आ रहा है या नहीं आ रहा है। कुत्ता आ रहा है तब जाकर आप काल भैरव की उपासना कर पाओगे, यानी कि यू आर now ready. इसी वजह से फॉर्म में वो दिखाया गया है। उनके हाथ में आपको आ, सर्प देखने को मिलेगा जो डमरू के ऊपर है, तो उस पूरे फॉर्म को संहारका कहा जाता है। वो ये दर्शा रहा है कि आपका जो कर, वो एक सिंबॉलिज्म है, सिंपल सिंबॉलिज्म कि आपके कर्म पर्टिकुलर काल भैरव की उपासना से साफ होने लगेंगे, क्लीन होने लगेंगे। वो उपासना करो, मंत्र होते हैं काल भैरव जी के, बहुत सारी चीज़ें होती है, बट पब्लिक प्लेटफॉर्म पे लोगों के लिए नहीं है। क्यों? क्योंकि काल भैरव एक फियर्स फॉर्म है, और अगर आज कोई करने लगेगा विदाउट एनी ऑब्जर्वेशन, गुरु की गाइडेंस के बिना, तो शायद वो डर जाएगा, शायद उसके ऊपर ट्रॉमा, वो ट्रॉमा में चला जाए, उसके ऊपर कुछ ऐसा हो जो नॉर्मल लाइफ में वो आ, आ ही ना पाए फिर से। तो इस प्रकार से चीज़ें हैं, और इसी वजह से मैं काल भैरव से ज़्यादा रिजोनेट करता हूँ। और मैं जहाँ रहता हूँ वहाँ भी काल भैरव जी का बहुत पुराना, बहुत मतलब बहुत पुराना शिवलिंग है, और मेरे घर के बस थोड़े ही दूर है। और मैं जहाँ वहाँ जब बैठता हूँ तो मुझे किसी गुरु की ज़रूरत नहीं होती है, मैं बस आंखें बंद कर दूँ, सब कुछ हो जाता है। तो इसी वजह से मेरे लिए काल भैरव बड़े महत्वपूर्ण है, और जो मैं रुद्राक्ष पहनता हूँ वो भी काल भैरव कॉन्सिक्रेटेड रुद्राक्ष ही है।
Okay.
So that is helping me. कर्म को आप इस प्रकार से डिसॉल्व कर सकते हो। काल भैरव का रुद्राक्ष अगर आपके पास है और अगर आप पहन के चलते हो, slowly slowly it will, uh, lose you up.
मतलब क्या प्रैक्टिकली, मतलब क्या?
प्रैक्टिकली अगर हम बात करें तो देखो, संचिता कर्म जो मैंने स्टार्टिंग में समझाया उसको हम कुछ नहीं कर सकते, वो हमारे पुराने लाइफ टाइम्स के, इस लाइफ के नहीं है। लेकिन इस लाइफ के अंदर जो भी हम कर्म इकट्ठा कर रहे हैं, जिसको मैंने कहा आगामी कर्म में वो आपके पास लौट के आएंगे, तो हम उस कर्म को साफ कर सकते हैं। जैसे कि आप काल भैरव की उपासना कर रहे हैं, कुछ ऐसे मंत्र है, कुछ ऐसी चीजें हैं जो आपको पश्चाताप, मैं एक सिंपल वे में समझाता हूँ, पश्चाताप वर्ड है हिंदी का, उसका मतलब ही है, मैंने ये एक्सरसाइज लोगों को सिखाई भी है। अगर आपको कुछ लगता है ना कि आपसे बहुत बड़ी गलती हो गई है, आंखें बंद करो और धीरे धीरे उस मोमेंट में फिर से जाओ, जो आपने गलती करी थी उसको आपके ही मोमेंट में ठीक करने की कोशिश करो, आंखें बंद करके उस पूरे टाइम को फिर से रिलीव करने की कोशिश करो। जब आप ऐसा करोगे ना तो आपके न्यूरोलॉजिकल पाथवे में वो चीज़ क्लीन हो जाएगी। आपके कर्म आपके न्यूरोलॉजिकल पाथवे में, आपने कुछ किया, आपके अंदर एक गिल्ट है, वो आपकी न्यूरोलॉजिकल पैटर्न के अंदर बैठ गई है, उसकी वजह से आप कुछ और आगे आने वाले टाइम में गलत करोगे। लेकिन अगर आप हर रोज़ महीने भर प्रैक्टिस कर रहे हो कि आपकी पुरानी चीज़ को आप अपने आंखें बंद करके उस टाइम को फिर से जीकर उसे साफ कर रहे हो, तो धीरे धीरे आपके न्यूरोलॉजिकल पैटर्न में ये चला जाएगा कि वो चीज़ आपने फिर से करी और वो सही करी, क्योंकि न्यूरोलॉजिकल पैटर्न सबकॉन्शियस माइंड को टाइम नहीं पता होता है। It is beyond time and that's Kaal Bhairav, beyond time. So आपका सबकॉन्शियस माइंड बियॉन्ड टाइम है और आप सबकॉन्शियस माइंड की मदद से आपके उस मोमेंट को रिलीव करके उसको फिर से सही कर रहे हो, तो आपके न्यूरोलॉजिकल पैटर्न को ये लगेगा कि आपने रियलिटी में वो चीज़ करी, एंड फॉर दैट, uh, उस, उसकी वजह से आपके आगामी कर्म क्लीन हो सकते हैं।
हम्म,
Now you are ready for, uh, Nataraja.
Okay, अ- अभी नटराजा के बारे में बताइए, जो आपने कहा कि अ, राजसिक रूप है और अ, आपने कहा कि उनके स्टैचू से आपको कुछ सीख मिलती है, मतलब क्या?
हाँ, अब, uh, तांडव हम कहते हैं, महादेव तांडव करते हैं, तांडव करते हैं।
जी।
लोगों ने इसको बड़ा गलत समझ रखा है कि तांडव कर रहे हैं मतलब गुस्से में तांडव करने लगे। नहीं, नटराजा को आनंद तांडव कहा जाता है। ब्लिस में डांस कर रहे हैं, वो हंसते हुए डांस कर रहे हैं, खुशी इतनी है कि कंट्रोल नहीं हो रहा है, वो डांस कर रहे हैं। लेकिन फॉर्म्स में जितनी भी चीज़ें दिखाई गई, अलग-अलग तांडव है, वो अब सारे, अ, गुरु दीक्षा तांत्रिक में ही होते हैं। तांडव के नाम, ता, तांडव से कैसे आप चीज़ें सीख सकते हो। लेकिन जो नटराज है वो आनंद तांडव, सिंपल एक बेसिक तांडव जिसको हम सब जानते हैं, सबके घरों में उनकी मूर्तियां भी होती है। अगर आप उन्हें देखोगे तो उनके नीचे एक छोटा बौना आदमी यानी कि ड्वार्फ है जिसके ऊपर वो डांस कर रहे हैं, जिसे अपस्मारा कहा जाता है। अपस्मरा, अपस्मरा का ऑपोजिट होता है स्मरण, स्मरण का ऑपोजिट अपस्मरण, तो अपस्मरण का वो छोटा वर्ड है अपस्मरा। तो जब आपके काल भैरव की मदद से आपके कर्म डिसॉल्व हो गए, नाव आप कर्म डिसॉल्व करने के बाद एक ऐसे स्टेज पे पहुंच गए हो जहां पर आपको पता है कि आपको कैसे जीना है, यू आर कॉन्शियस। तो स्मरण का मतलब कॉन्शियसनेस और स्मरण का अपोजिट अपस्मरण, और अपस्मरण के ऊपर वो खड़े, यानी कि अपस्मरण को दबा दिया, यानी कि जो आप अवेयर नहीं रहते थे वो चीज़ उनके पैर के नीचे दब गई और फिर वो ब्लिस में डांस कर रहे हैं, कॉन्शियसनेस से डांस कर रहे हैं। अब उस डांस के अंदर उनका एक पैर ऊपर उठा होता है, तो वो पैर जो उनका हमेशा जितने भी तांडव है उनमें एक पैर उनका ऊपर ही होता है। तो वहां पर क्या हो रहा है कि आपकी एक साइड, आपकी ईड़ा नाड़ी या फेमिनाइन साइड से पूरी एनर्जी आपके शरीर में ली जा रही है और दूसरी साइड से फिर से एक सर्किट बनाई जा रही है। आपने देखा है महादेव के फोटोज इंटरनेट के ऊपर होते हैं, वो हाथ ऊपर करके एक पैर ऊपर करके मेडिटेट करते हैं। बहुत सारे योगी ऐसा करते हैं।
हम्म।
ऐसा क्यों करते हैं? तो कुछ कुछ मेडिटेशंस ऐसे होते हैं जहां पर आपको आपकी सिर्फ ईड़ा नाड़ी की जरूरत है या पिंगला नाड़ी की जरूरत है। तो अगर आपका एक पैर ऊपर होगा और अगर आप आपके राइट पैर पे खड़े खड़े हैं तो आपका पिंगला जो आपका जो मैस्कुलाइन फॉर्म है वो एक्टिव हो जाएगा। वो देखा है लोग हाथ में यहाँ पर डंडा रख के वो माला करते हैं, या फिर योगी जो होते हैं वो डंडा लेके घूमते हैं, उनके बगल में दबा के रखते हैं, वो वो भी इसी वजह से होता है।
हम्म।
वो स्वर चेंज करने के लिए कि भाई अब आपको ज़रूरत है पिंगला की, तो आप इस हाथ के नीचे दबा दो तो आपकी ईड़ा अपोजिट साइड की एक्टिव हो जाएगी, अगर यहाँ दबाओगे तो आपकी एक्टिव हो जाएगी। गायत्री मंत्र तब अच्छे से काम करेगा अगर आपकी ईड़ा नाड़ी एक्टिव है। नाक, अपने नाक के नीचे हाथ रखो, देखो कौन से सांस ज़्यादा आ रही है, कौन सी नॉस्ट्रिल में से। अगर आपको दिखता है ईड़ा नाड़ी में से आ रही है और उस समय अगर आप गायत्री मंत्र करते हो तो वो ज़्यादा इफेक्टिव होता है। अगर आपको कोई इंट्यूशन हो रहा है, ये स्वर योग है, ठीक है, एक पार्ट है हमारे शास्त्रों का, तो अगर आपकी ईड़ा नाड़ी से सांस आ रही है, आप कुछ सोच रहे हो और आपको कोई इंट्यूशन हुआ, आपको कंफर्म करना है कि क्या ये रियल है या नहीं है, will it be the reality और नहीं, तो आप चेक करो उस क्षण की आपकी अगर ईड़ा नाड़ी काम कर रही है और अगर आपको उस समय इंस्टीट्यूशन सॉरी <laughs> अगर उस समय आपको कोई भी चीज़ें अंदर से निकलती है तो वो रियलिटी में होने वाली होगी। ये स्वर योग है, इसको लोगों को बताना नहीं चाहिए क्योंकि लोग इसको मटेरियल वे में यूज़ कर सकते हैं। एक ऐसा योग जो बहुत सिंपल है और लोग इसका यूज़ कर लेंगे बिना किसी गुरु के, वो है स्वर योग। लेकिन ये नॉलेज सबको दे ही दी ही नहीं जाती है इसी वजह से। तो इस प्रकार से हैं। तो वो आनंद तांडव जो है नटराज का, उसमें अलग-अलग इस प्रकार के फॉर्म्स हैं, उनके हाथ में अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स हैं जो अलग-अलग साधना को दर्शाते हैं और कौन से साइड को एक्टिव करके साधना करनी है। इस प्रकार से 64 उनके डिफरेंट फॉर्म्स हैं और बहुत सारे ऐसे तांडव्स हैं। वो सब पब्लिक प्लेटफॉर्म पे नहीं है, एक आनंद तांडव आपको देखने को मिलता है। सो दैट्स नटराज। लेकिन मेन चीज़ है कि वो अपस्मरा पे खड़े, यानी कि now you are conscious. अपस्मरा आपका जो अनअवेयर स्टेज था वो दब गया, now you are conscious.